नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे CM नीतीश के लगने वाले जनता दरबार के बारे में। बिहार की आम जनता के लिए अच्छी खबर सामने आई है। अब CM Nitishkumar करीब पाँच साल बाद 12 जुलाई से एक बार फिर से जनता के दरबार में मुख्यमंत्री शामिल होंगे। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री सचिवालय चार देश रत्न मार्ग के संवाद में जनता दरबार का आयोजन किया जाएगा। इस दौरान CM Nitishkumar का जनता से सीधा संपर्क होगा और जनता भी सीधा उनसे फरियाद कर सकेगी। जनता दरबार को लेकर प्रशासनिक तैयारियां पूरी कर ली गई है। 12 जुलाई से लगने वाले जनता दरबार को लेकर बिहार सरकार के मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग द्वारा इस कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार कर ली गई है। मंत्रिमंडल सचिवालय के द्वारा यह कार्यक्रम हर महीने के पहले, दूसरे और तीसरे सोमवार को संवाद स्थित मुख्यमंत्री सचिवालय चार देश रत्न मार्ग में आयोजित होगा। यह कार्यक्रम दिन में ग्यारह बजे से शुरू कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि महीने के पहले, दूसरे और तीसरे सोमवार को आम लोगों की शिकायतों का विभाग भी निर्धारित कर दिया गया है। पहले सोमवार को गृह विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, कारा विभाग, मद्य निषेध विभाग, निगरानी विभाग, खान एवं भूतत्व विभाग और सामान्य प्रशासन विभाग से संबंधित सुनवाई होगी। वहीं दूसरे सोमवार को स्वास्थ्य विभाग, शिक्षा विभाग, समाज कल्याण विभाग, पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, अनुसूचित जाति एवं जनजाति विभाग, अल्पसंख्यक कल्याण विभाग, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, सूचना प्रौद्योगिकी विभाग, कला संस्कृति एवं युवा विभाग, वित्त विभाग, श्रम संसाधन विभाग और सामान्य प्रशासन विभाग से संबंधित मामलों की सुनवाई होगी। वहीं तीसरे सोमवार को ग्रामीण विकास, ग्रामीण कार्य, पंचायती राज, ऊर्जा, पथ निर्माण, लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण, कृषि, सहकारिता, पशु एवं मत्स्य संसाधन, जल संसाधन, लघु जल संसाधन, नगर विकास एवं आवास, खाद्य उपभोक्ता संरक्षण, परिवहन, आपदा प्रबंधन, वन एवं जलवायु परिवर्तन, योजना विकास, भवन निर्माण, पर्यटन, सूचना एवं जनसंपर्क, वाणिज्य तथा सामान्य प्रशासन विभाग से संबंधित मामलों की सुनवाई होगी। इस साल कोरोना काल के कारण जनता दरबार को लेकर विशेष व्यवस्था की गई है। जिला प्रशासन को वाहन की व्यवस्था करने को कहा गया है। मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण ने बताया कि जनता दरबार में आने वाले फरियादियों के लिए आवश्यक होगा कि उनको आरटीपीसीआर टेस्ट के साथ कोरोना का टीकाकरण कराना आवश्यक होगा। इसकी जिम्मेवारी सभी जिलाधिकारियों को सौंपी गई है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री सचिवालय को प्राप्त आवेदकों को जिलाधिकारी को भेज दिया जाएगा। आवेदकों को चिन्हित कर उनकी आरटीपीसीआर जांच और टीकाकरण सुनिश्चित कराया जाएगा। साथ ही यह भी कहा गया है कि राजधानी पटना से दूरवर्ती जिलों को एक निर्देश दिया गया है कि वह आवेदकों को एक दिन पहले पटना के निकट के जिलों में भेज देंगे। वहां पर उनको रहने की व्यवस्था होगी। जिन जिलों के आवेदक एक दिन में आ सकते हैं, वहां से आवेदक सीधे जनता के दरबार में पहुंच सकते हैं। आपको बता दें कि इस बार एक दिन में 300 से 400 आवेदकों को आमंत्रित किया जाएगा। इसके लिए मोबाइल इसके लिए मोबाइल के माध्यम से अपनी समस्या एवं शिकायत दर्ज कराने की व्यवस्था की गई है।
जिस ऐप के माध्यम से शिकायत करना है उसका नाम है जे के डी एम एम। जिन आवेदकों के पास मोबाइल की सुविधा नहीं होगी वैसे आवेदक अपने प्रखंड विकास पदाधिकारी, अनुमंडल पदाधिकारी और जिला पदाधिकारी कार्यालय में आकर अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इसके लिए आवेदक को आधार संख्या और मोबाइल नंबर देना होगा। आवेदकों द्वारा प्राप्त सभी आवेदन संबंधित पदाधिकारियों को मिलेगा, जिन्हें वे मोबाइल ऐप अथवा वेबसाइट पर लॉगिन कर देख सकेंगे। आवेदन अस्वीकृत होने की स्थिति में आवेदक को कारण के साथ इसकी सूचना दी जाएगी। अगर आप जनता दरबार में अपनी समस्या को लेकर आना चाहते हैं तो वैक्सीनेशन लेकर ही आना होगा। तो ये थी मुख्यमंत्री Nitishkumar के जनता दरबार को लेकर सूचना। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसी खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।